हेलो दोस्तों स्वागत है आपका चैप्टर चैट की यूट्यूब चैनल में यहाँ आपको बुक की पेस्ट समरी सुनने को मिलती है आज की जो हमारी बुक समरी है वो है How to Stop Worrying and Start Living जिसे लिखा है डेल कार्निगी ने हम सभी जानते हैं कि चिंता हमेरे जीवन का एक अवांचित महमान है यह तनाव, बेचेनी और परोशानियों का बक्सा लेकर आती है पिडंबना यह हैं कि स्कूल में पढ़ाई जाने वाले डेहर सारी किताबे हमें ग्यान तो भरपूर देती हैं लेकिन वे हमें यह नहीं सिकाती कि चिंता से कैसा लड़ा जाए यहीं पर डेल कार्निगी की बेस्ट डिसेलर किताब आपकी मदद के लिए आगे आती है यह किताब सिर्फ आपको यह बताने तक सिम्ध नहीं रहती कि चिंता मत करो बलकि यह चिंता को दूर भगाने का एक व्यवारिक रोड मैप प्रस्थुत करती है कारनेगी का मानना है कि चिंता को दूर करने का ज्यान हमारे पास अक्सर होता है लेकिन समस्या यह है कि हम उस पर कभी कारवाई नहीं कर पाते यही कारण है कि उनके किताब केवल सिधानतों पर बात नहीं करती, विलकि वास्तविक जीवन के जोलन अधरणों और कारगार रणनितीयों से भरपूर रहती है इस पुस्तक के खासितों के बारे में बात करें तो पुस्तक में उन लोगों के व्यास्तविक अनुभाओं का वर्णन है जो चिंता पर विजे प्राप्त कर चुके हैं उनके सफलता के मंत्र आपको प्रेड़ना और दिशा देते हैं किताब The Magic Formula और The Power of Now जिसी कारगार रणन नितियों से ले से जो आपको चिंता से निपटने के लिए व्यावारिक उपकरन प्रदान करती है जटिल मनोविग्यनिक शब्दों से परेहट कर किताब सरल और सहज भाषा में लिखी गई हैं जिससे पाठकों को इसे समझने में आसानी होती है उस तक के कुछ महत्वपून सीखें जो है चिंता को दूर करने के लिए सबसे पहला कदम में कारवाई करना जितनी जल्दी आप इन रणे नेतियों को लागो करना शुरू करेंगे उतनी ही जल्दी आपको परिणाम मिलेंगे वरतमान में जीना चिंता को कम करने का सबसे प्रभावी तरीका है बूत काल के पच्टावे या भवशे की चिंताओं में ना उलचे बलकि वरतमान पर ध्यान दे चिंता को जड़ से मिटाने के लिए हम अपने सोचने के तरीके में बदलाव ला सकते हैं किताब आपको सकारातमक सोच विक्सित करने में सहायक करती है How to stop pouring and start living उन सबी के लिए एक वरतान है जो चिंताओं से मुक्त होकर क्या उपाय किये जा सकते हैं शोशल मिडिया पर अक्सर मिलने वाला एक कोट है Yesterday is the past, tomorrow is the future but today is the gift that is why it is called the present आपने भी इसे कही न कही जरूर पड़ा होगा इसे तरह के कही और भी कोट से जो हमें आम तोर पर शोशल मिडिया पर मिल जाते हैं गेराई से सोचे तो आप समझ पाएंगे कि किवल वर्तमान में ही जीना आपके जीवन को बहतर बना सकता है वर्तमान शब्द का अर्थ है ये कहना मुश्किल है यदि आप इससे पूछे तो मैं कहूंगा कि आज का दिन आपके लिए किसी तोफ़े से कम नहीं है यदि आप आज में जीना सीख जाते हैं तो आपको तनाव और चिंता का अनुभाव नहीं होगा डेल कारनिके ने अपनी पुस्तक में सर विलियम ओसलर का ओधारन दिया है ओसलर एक प्रसिद्ध केनेडाई डॉक्टर थी जिन्होंने जॉन होकिंग्स मेडिकल स्कूल की स्थापना की थी सन 18 से 11 में जब वे मेडिकल स्कूल में पढ़ रहे थे वे अपने भहिशे को लेकर बहुत चिंतित थे उनके अंतिम परिक्षा शुरू होने वाले थे और उन्हें पता नहीं था कि वे पास होंगे या नहीं वे आगे क्या करेंगे अब में प्रेक्टिस कैसे करेंगे क्या वे एक अच्छे डॉक्टर बन पाएंगे भी या नहीं यह एक आम बात है हमेरे साथ भी ऐसा होता ही है हो सकता है कि आप अभी भी किसी परिक्षा के तयारी कर रहे हो या जिस छेतरे में आप काम कर रहे हैं उसमें भाईशय को लेकर तनाव में हो यदि ऐसा है तो आप औसलर की इस्तिती को बहुत अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे 1891 के वसंतरी तुमें आउसलर इसी चिंता और तनाव में अपने दिन गुजार रहे थे तब ही उन्होंने कुछ ऐसा पड़ा जिसने उनके जिन्दगी बदल दी क्या था वो जो उन्होंने पड़ा था ये जानने के लिए उन्हों बहुत उसकता थी वे पंक्तियां थी जो चीजे हमारी नजरों से दूर हैं और हमें सपष्ट रूप से दिखाई नहीं देती उनके बारे में जानना हमारा काम नहीं है बलकि हमारा काम उन चीजों पर ध्यान केंदरित करना है जो हमारे हातों मे है या फिर नज फिर हमारे पास है मैंने अपने देनिक जीवन में इस बात को कई इस्तिवियों में महसुस किया है सपष्टियों की मौसंब में एक दिन गर के बार चारों तरफ सिर्फ कोहरा था मुझे बाहर जाना था और मुझे लगा मुझे अपने पास की चीजे साफ दिखाई दे रही है उस समय यदि मैं दूर चीज देखने की कोशिश कलता तो मुझे कुछ समझ नहीं आता लेकिन मेरा ध्यान पूरी तारे से अपने सामने दिखाई देने वाली सड़क पर था जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता रहा मेरे आगे का रास्ता साफ साफ दिखाई देता गया और मैं अपने जगा पहुँच गया उसला दोरा पड़ी गई पंक्तियां इस इस्तिन में मेरे लिए बहुत सही लगी हमरा ध्यान केवल वर्तमान पर होना चाहिए उन गटनाओं पर जो तुरंद होने वाली है उसला ने भी ऐसा ही किया उन्होंने अपने सारी चिंता और तनाओ छोड़ कर सिर्व अपने परिक्षा की तयारी की और धीरे धीरे उनके लिए आगे के दरवाजे खुलते चले गए क्या आपने कभी रेत की घड़ी देखी है काँच का वह बरतन जिसमें रेत देरे देरे पतले रास्ते से नीचे गिरती रहती है आप अपने जिंदेगी को इसे रेत की घड़ी से तुलना कर सकते हैं जैसे हर रेत का कण एक निश्चित समय पर गिरता है वेसे ही हमेरे जीवन में हर घटना हर काम का अपना समय होता है लेकिन हम अकसर क्या करते हैं हम भविशे की चिंता में वरतमान को गवा देते हैं सारे काम सारी चिंताए एक साथ पगड़ लेते हैं भूल जाते हैं कि रेत के कणों की तरह हर काम का अपना समय होता है एक साथ सब गिरने की कोशिश में हम गड़ी तोड़ी देते हैं जीवन भी ऐसाई हैं हर दिन एक नई जिन्दिकी है सुबह उठते ही आपके लिए एक नया आज शुरू होता है उस दिन की जिम्मेदारियां उसी दिन पूरी करें कल का काम कल के लिए छोड़ दें मैंने मेशीगन में रहने वाली श्रीमेथी एके सिल्स के बारे में पढ़ा 1937 में अपने पती की मृत्ति के बाद वे आउसाद में चली गई ना तो कोई कमाई का साधन था ना जीने की कोई वज़े देरे देरे उन्होंने अपनी पुराने जिन्देगी को दोबारा सवारना शुरू किया हर दिन चोटे चोटे कामों से शुरुआत की एक दिन उन्होंने एक लेक में यह वाक के पड़ा हर दिन एक नई जिन्दगी है ये वाकिन उनके लिए प्रेड़ना बन गया उन्होंने इसे अपनी कार की सीट पर चिपका दिया तकि हर सुबह ये उन्हें याद दिलाता रहे कि केवल आज में जीना है दीरे दीरे श्रीमती सिल्स ने भविशे की चिंता छोड़ कर वर्तमान पर ध्यान देना शुरू किया इसका बढ़ नाम यह हुआ कि वे अपने काम में सफल होने लेगी सोचिए क्या भविशे की चिंता से हमारा भविशे बहतर होता है नहीं बलकि इससे सिर्फ तनाव और बोज बढ़ता है इसका समाधान है वर्तमान पर ध्यान देना आज की कामों को आज ही पूरा करे हर दिन एक नए आफसर है नए शुरुआत है यह ज़रूरी नहीं कि वर्तमान में जीने से आपके सामने कोई समस्या नहीं आएंगी समस्या तो आएंगी है लेकिन जब आप वर्तमान में जीना सीख जाते हैं तो आप उनसे लड़ने के लिए तयार रहते हैं अगले एपिसोट में हम यह सीखेंगी कि समस्याओं से केसे लड़े केसे हर पल का आनंद ले और केसे वर्तमान में जीकर जीवन को सफल बनाया जाए चिंता की भूल बलेये से बाहर निकलने का रास्ता अशान्ती से शान्ती की और इस एपिसोट की सुरुआत करने से पहले आए हम थोड़ा गहन विचार करें किसी ऐसे समय को याद करें जब चिंता ने आपको जगड लिया था और आप क्लियरली सोच भी नहीं पा रहे थे भावना का जौर भाटा आपको बहा ले जा रहा था और आप आगे क्या करें इस असमंजस में पूरी तरह से उलज गए थे अब उस परिस्तिती के परिणाम पर गोर करें वही मुद्दा जिसने आपकी रातों के नींद चुरा ली थी क्या वो आज भी आपको परिशान करता है या आपने सुक शान्ती पा ली है और इन चिंताओं को पीछे छोड़ दिया है इसका जवाब एक एक स्ट्रॉंग एकसेप्टेंस में है और वो है नहीं आज आप उस इस्तिती से परिशान नहीं है ये मैं पुरे विश्वास से कह सकता हूँ क्योंकि कभी मैं भी आपकी इनाओं में सवार था आपकी तरह मैं भी बेवजय की चिंताओं के जाल में फस जाता था और उन्हें अपने भावों पर हावी होने देता था लेकिन आज जब मैं पीछे मूड़ कर देखता हूँ तो या तो उन बातों पर हस पड़ता हूँ या फिर उन्हें अपने इन मेच्योर होने का हिस्सा मान कर आगे बढ़ जाता हूँ चिंता वो कप्टी भावना है जो हमारी वास्तविक्ता को तोड़ने में माहिर है ये चोटी चोटी गटनाओं को भी विशाल समस्याओं का रूप दे देती है ये हमारे भविश्य पर एक काला सया डालती है जिसमें कोई उम्मीद ये संभावना नहीं होती और ये हमारे वर्तमान में गुस पेट कर लेती है उस खुशी और शांति को चुरा लेती है जो हमारे जीवन को सम्रद्द कर सकती थी चिंता का तोड नहीं बलकि उसका सामना प्रभावी डंग से करने की शमता विक्सित करना ही इसका असली इलाज है ये चिंताओं के शनिक सोरूप को पैचानने के बारे में है ये समझने के बारे में है कि वे अक्सर ठोस खतरों के बजाए गेर वास्तविक भहव से उपजती है चिंता के चंगुल से मुक्ति पाने का रास्ता हमारे विचारों को बदलने की निरंतर प्रयास से होकर जाता है इसके लिए हमें अपने दिमाग द्वारा गड़ी गई विगरत काानियों को चुनोती देनी होगी और उनकी जगा अधिक सटिक और शिजगत दृष्टी कुर्णों को स्तापित करना होगा तनाव जीवन का एक अभिन्न अंग है काम, रिष्टे और अंसर्टेनिटीज ये सभी तनाव का कारण बन सकते हैं अतिरिक तनाव हमारे मांसिक और शारेरिक स्वास्त पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि तनाव से निपटने के लिए कुछ आसान तरीके भी है आज हम एक ऐसी कहानी आप से शेयर करेंगे जो आपको तनाव से मुक्ति पाने के तीन सरल मंतर सिखाईगी प्रिपरेशन, एक्सेप्टेंस, एंड करेक्शन एक बार की बात है, एक इंजिनिर बफेलो फोच कमपनी में काम करता था एक दिन उसने कमपनी के लिए 20 या डॉलर की मशिन इस्थापित की दुरभागे से मशिन काम नहीं कर रही थी इंजिनिर घबरा गया, उसे डर था कि उसे अपनी नौकरी गवानी पड़ेगी और कमपनी को भारी नुकसान होगा उसने टेंशनी टेंशन में घंटों बिता दियू लेकिन उसे कोई समाधान नहीं मिल पाया अचानक उसे एक जादोई सूत्र याद आया जो उसने एक किताब में पड़ा था सूत्र के तीन चरण सबसे पहला सबसे बुरे के लिए तयार रहे सबसे पहले सोचें कि इस इस्सिति में सबसे बुरा क्या हो सकता है क्या आपको अपनी नुकरी गवानी पड़ेगी क्या आपको पैसे को नुकसान होगा सबसे बुरे प्रदीश्य के बारे में सोचने से आपको यह सुईकार करने मदद मिलेगी कि क्या हो सकता है और इससे निपटने के लिए आप क्या कर सकते हैं सेकेंड जो हो चुका है उसे स्विकार करे एक बार जब आप ये समझ जाते हैं कि सबसे बुरा क्या हो सकता है तो अगला कदमे कि जो हो चुका है उसे स्विकार करे अतीत को बदलने की कोशिश करने से तनाव और बढ़ेगा इसके बजाए अपनी उर्जा को वर्तमान पर केंद्रित करे और आगे बढ़ने के तरीके खोजे तीसरा, सुधार पर ध्यान दे जब आपने अपने इस्तिती को सुईकार कर लिया है तो ये सोचने का समय है कि आप इसे कैसे सुधा सकते हैं क्या आप कुछ अलग कर सकते थे क्या आप इस्तिती को बहतर बनाने के लिए कुछ कर सकते हैं अब देखिए, इंजिनियर ने क्या किया इंजिनियर ने जादूई तीनो सुत्रों का पालन किया उसने सोचा कि सबसे बुरा क्या हो सकता है उसे अपने नोकरी गवाने पड़ेगी और कमपनी को 20-10 डॉलर का नुकसान होगा फिर उसने सुविकार किया कि मशिन काम नहीं कर रही है और वह कुछ भी नहीं कर सकता जो पहले ही हो चुका है अंत में उसने इस बात पर ध्यान केंद्रित किया कि वह स्थिति को कैसे सुधार सकता है उसने मशिन का गहन एनलिसिस किया और पाया कि 5000 डॉलर के अतरिक्त निवेश से इसे ठीक किया जा सकता है इंजिनियर ने कंपनी के प्रबंदक से बात की और उन्हें अपनी योजना समझाई प्रबंदक इंजिनियर के पहल से प्रभावित हुए और उन्हें उसे मशिन को ठीक करने के लिए आवशक धन देने के मंजूरी दे दी इंजिनियर ने मशिन को सफलता पूर्वक ठीक किया और कमपनी को 20,000 डॉलर का नुकसान होने से बचा लिया इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि तनाव से निपटने के लिए हम जादूई तीनों सुतरों का उपयोग करें जब हम तनाव गरस्त होते हैं तो हमें अक्सर ऐसा लगता है कि इस्तिती हमारे नियंतरेंट से बाहर है लेकिन यह सच नहीं है हमेशा ऐसे कदम होते हैं जो हम इस्तिती को बहतर बनाने के लिए उठा सकते हैं जादूई फॉर्मॉला नंबर दो पिछले एपिसोड में हमने जादूई फॉर्मॉला नंबर एक के बारे में सीखा था जो पहले से ही हो चुकी समस्याओं से निपटने में मददगार होती है लेकिन क्या होगा जब चिंता किसी आने वाले काम को लेकर हो ऐसे मामलों में जादूई फॉर्मॉला नंबर एक काम नहीं करेगा इसलिए अब हम जादूई फॉर्मॉला नंबर दो सीखेंगे जो आपको आने वाले चिंता से मुक्ति दिलाने में मदद करेगा जादूई फॉर्मॉला नंबर के तीन चरण सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि हमारे चिंता किस बात को लेकर है इसके लिए हमें उस समस्या से जूड़ी सभी जानकरी इखटा करनी होगी खुझसे सवाल पूछे जैसे मैं किस बात से परिशान हूँ इस चिंता का कारण क्या है क्या ये चिंता जायज है दूसरा समभावित समाधानों की सूची बनाना एक बार जब हमें समस्यां की अच्छे से समझ हो जाए तो हमें उसके समभावित समाधानों की सूची बनानी होगी जितने अधिक विकल्प होंगे उतना ही बहतर होगा तीसरा, सर्वसेष्ट समाधान का चुनाव और कारवाई अब हमें इन सभी समाधानों का मुल्यांकन करना होगा और सबसे अच्छा विकल्ब चुनना होगा ये विकल्ब आपके लिए व्यवारिक, प्रभावी और समयबद्ध होना चाहिए एक बार जब आप अपना समाधान चुन लेते हैं तो तुरंट कारवाई शुरू कर दें जितने जल्दी आप समस्या का समाधान करेंगे उतनी जल्दी आपकी चिंता दूर होगी विचार कहां से आया यह विचार मूल रूप से कॉलंबिया कॉलेज के प्रोफेसर डेनिल हॉक्स द्वारा प्रस्तुत किया गया था उनका मानना है कि यह सूत्र किसी भी समस्या को हल करने में मददगार हो सकता है और आपको बड़ी से बड़ी चिंता से बचा सकता है इस सूत्र के लाब यह है कि यह आपको अपनी चिंता को स्पस्ट रूप से समझने में मदद करता है यह आपको विबिन समाधानों पर विचार करने और सबसे अच्छा विकल्ब चुनने में सक्षम बनाता है ये आपको कारवाई करने और अपनी चिंता को दूर करने के लिए प्रेरित करता है अगले एपिसोड में आपके तनाव के कारणों और आप गलत कहां कर रहे हैं इस बारे में जानेंगे सबसे कम तनाव वाला इंसान कौन है क्या आपने गभी सोचा है कि सबसे कम तनाव वाला इंसान कौन होता है वो जो सबसे ज़्यादा काम करता है और सबसे ज़्यादा व्यस्त रहता है शायद ये आपको अजीब लगे लेकिन ये सच है ये समझ लेकिने मैं आपको मेरिन की कहानी सुनाता हूँ मेरीन की पांस साल के बेटी की मृत्य हो चुकी थी जिससे वो पूरी तरह तूट गई थी दस महीने बाद उन्हें एक और बेटी का अशिरवाद मिला जिसने उन्हें थोड़ी उम्मीद दी लेकिन सिर्फ पांस दिन बाद उनकी दूसरी बेटी की भी मृत्य हो गई अपने दो बच्चों को कोने का दुख कैसा होगा यह आपका भी सोच भी नहीं सकते मेरीन पूरी तरह से जिन्नी की उम्मीद छोड़ चुकी थी अपने दो बेटीों की दुख में वो यह भी नहीं देख पा रही थी कि उनके चार साल का एक बेटा भी है दिन बर घर में खुद को बंद रखना कोई काम ना कर पाना किसे सी मिलना जुलना नहीं अब यह मेरीन की जिन्दिगी थी एक दिन उनके बेटे ने उन से जिद की कि मेरीन उनके साथ एक पौर्ट बनाए मेरिन का मन कभी भी काम करने का नहीं था पर अपने बेटे को मना नहीं कर पाई उन्होंने चार गंटे लगा कर अपने बेटे के साथ उस पोर्ट को बनाया और इन चार गंटों में एक अद्बुत बात हुई मेरिन अपने बेटे के साथ इतनी व्यस्त हो गई कि उन्हें अपने दुख, अपने टेंशन की याद ही नहीं रही मेरिन ने खुद भी इस बात को महसूस किया कि जब वे खुद को काम में व्यस्त रखती है तो उन्हें तनाव महसूस नहीं होता लेकिन जब वे कुछ नहीं करती तो उनका दिमाग हल तरीके से नकारात्म विचारों के पीछे भागने लगता है यह बात रिसर्च से भी सिद्ध होती है रिसर्च बताते हैं कि मानसिक शान्ती लाइबररी और प्रयोग शाला में मिलती है आखिर इसमें गलत क्या है लाइब्रेरी और प्रयोग शालाएं ऐसी जगाय होती है जहां इनसान लवयातार अपने दिमाग को किसी ने किसी चीज में व्यस्त रखता है जिसके वज़े से वोसे किसी दूसरी चीज को सोचने का समय नहीं मिलता इसलिए तो कहते हैं कि जब आप परिशान हों तो आपको किताबे पढ़नी चाहिए क्योंकि यह आपका मन इतना व्यस्त रखती है कि आपको और भी कुछ सोचने का मन ही नहीं करता आप खुद भी एक चोटा सा प्रयोग करके देख सकते हैं और इस बात को समझ सकते हैं क्या आपने कभी सोचा है कि आप एक समय में एक ही चीज़ की बारे में क्यों सोच सकते हैं या आपके मस्तिस्क की एक खासियत है जिसका उपयोग आप अपनी परेशानियों को बुलाने के लिए कर सकते हैं जब आप चिंता तनाव या उसाज से जूज रहे होते हैं तो डॉक्टर अक्सर आपको व्यस्त रहने या बाहर गुमने जाने की सला देते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि जब आप व्यस्त होते हैं तो आपका मन परेशानियों से हटकर कुछ और सोचने लगता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि सर्फ शारिक रूप से व्यस्त रहना ही काफी नहीं है अपनी परेशानियों को वास्तों में दूर करने के लिए आपको शाररिक और मांसिक दोनों तरह से व्यस्त रहना होगा मांसिक रूप से खुद को व्यस्त रखने के कुछ तरीके ऐसा काम करें जिसमें आपको अपनी सोच का उप्योग करना पड़े जिसे पहेलिया सुल जाना, किताबे पढ़ना या नया स्किल सीखना आपके दिमाग को व्यस्तर रखने और परिशानियों से दूर रखने का एक शांदार तरीका है रचनात्मक बने लिखे, पेंट करे, संगीत बजाए या कोई भी अन्य रचनात्मक गतिवी दिख करे जो आपको व्यस्तर करने में मदद करे अपने प्रियाजनों के साथ समय बिताए सामाजिक संपर्क तनाव को कम करने और आपके मूड को बहतर बनाने में मदद कर सकता है प्रक्रिती में समय बिताए ताजी हवा और प्रक्रितिक संदर्ता का आनंद लेने से आपके दिमाग को शांद करने और तनाव को कम करने में मदद मिल सकती है व्यस्तर रेने से आपको बहतर नीद भी आ सकती है जब आप दिन बर काम में लगे रहते हैं और खुद को व्यस्तर रखते हैं तो आपके बोड़ी और आपका दिमाग दोनों ठक जाते हैं नतिजितन जब रात में विस्तर पर जाते हैं तो आपको तुरंत नींद आ जाती है याद रखें अपनी परिशानियों से चुटकारा पाने का यह सबसे आसान और प्रवावी तरीका है आपको दवा खाने या किसी डॉक्टर के पास जाने के आवशक्ता नहीं है बस खुद को व्यस्तर रखें और आपका मन धेरे धेरे आपकी परिशानियों से दूर होने लगेगा अगर आपको कोई व्यक्ति या चीज पसंद नहीं है तो क्या आप उसे अपनी प्रातमिक्ता की सूची में सबसे उपर रखेंगे ये सवाल थोड़ा अजीब लग सकता है लेकिन इसका जवाब बहुत ही सरल है जब हमें कोई चीज पसंद नहीं होती तो हमारे लिए महतुपूर नहीं होती लेकिन हम अकसर इस सिद्धांत को अपने जीवन में लागू नहीं करते हैं इसके बजाए हम उन चीजों पर ध्यान देते हैं और उन्हें अधिक महतुप देते हैं जो हमें परिशान करती हैं माल लेजए कि आपको अपना ओफिस में एक विक्ति पसंद नहीं है यह बात पकी है कि जब आपको मौका मिलेगा तो आप अपने सह कर्मियों से उसके बारे में बात करेंगे बहले ही आप उसके बुराई करने की कोशिश करें या ना करें आप उसके बारे में बात जरूर करेंगे लेकिन यह तो उसे महतुप देना ही हुआ ना अगर वह आपके लिए महतुपूर्ण नहीं हैं तो आपको उस पर ध्यान ही नहीं देना चाहिए, उसके बारे में सोचना ही नहीं चाहिए और उसके बारे में बात ही नहीं करनी चाहिए, लेकिन नहीं, आप अपना पूरा दिमाग पूरी तरह से उसी पर केंदित रखते हैं यहां समादन यह है कि अपना ध्यान हमेशा उन चीजों पर केंदेद करें जो आपके लिए महत्वपूर्ण और पसिंदिद्धा हैं उन चीजों पर नहीं जिना पसंद नहीं करते हैं चोटी चोटी बातों को अंदेखा करना सिखें अपने परिशानियों को कम करने के लिए आपको सबसे ज्यादा जिस चीज की जरूरत होती है वो है चोटी चोटी बातों को अंदेखा करना आप जानते हैं कि 90% परिशानियां ऐसे होती है जो कभी होने ही नहीं वाली है क्या आपने सोचा है कि आप अक्सर उन गटनाओं के चिंता क्यों करते हैं जिनके संभावना ना के बराबर होती है दुनिया के प्रस्ति दिले का डेल काने की बच्पन से ही एक अजीब डर से ग्रस्त थे वे डलते थे कि एक दिन बिजली गिलने से उनके मृत्यों हो जाएगी ये कितनी अजीम और स्टूपिट से बात है ना लेकिन जब उन्हें ये एहसास हुआ कि उनकी चिंता कितनी बेतुकी है तो उन्हें खुद पर हसी भी आई इस गटना से प्रेरित होकर उन्होंने अपनी परिशानियों को ओसत के नियम से जोड़ना शुरू किया Law of Averages ये नियम हमें उन गटनाओं के बारे में सोचने के लिए प्रेरित करता है जिनके संभावना बहुत कम होती है जिसे कि बिजली गिरने से मृत्यू पुल गिरना टेन पत्री से उतरना या गर में आग लगना जब भी आपको किसी बात को लेकर तनाओ ये चिंता हो तो आपको इसका उत्तर मिलेगा कि आप जो सोच रहे हैं वो शायद कभी होगा ही नहीं हमारा तनाओ और चिंता अकसर हमारी कलपना की उपज होती है वास्तविक्ता से इसका कोई लेने देना नहीं होता हाँ अपने दिमाग में किसी एक बात को इतना बड़ा बना देते हैं कि वह हमें डाराने लगती हैं यूयोक में एक प्लांट डिस्टिबिशन कंपनी के मालिक जिम को अपने वेवसाइक के लिए 15 ट्रक संत्रे और अंगूर मंगवाने थे इस ओर्डर को लेकर उन्हें बहुत अधिक तनाव हुआ उनके दिमाग में नगारात्म विचार घूम र ने लगी और उन्हें डॉक्टर के पास जाना पड़ा डॉक्टर ने उन्हें बताया कि तनाव के कारण उन्हें शारिरिक परिशानी हो रही है जब जिम को अपनी गलती का एहसास हुआ तो उन्होंने शांती से सोचा कि उन्होंने अब तक 25,000 से अधिक ट्रक मंगवाएं ह और उन्हें से केवल पांच ट्रकों के साथ चोटी मोटी समस्याएं हुई थी किसी भी ट्रक में आग नहीं लगी थी कोई खाई में नहीं गिरा था और फल भी सुरक्षित रहे थे तो चिंता करने की क्या बात है जो भी आप सोच रहे हैं उसके होने के संभावना बहुत कम है इसलिए तनाओ लेना वियर्थ है अब आपकी बारी है सोचे कि आप किस बात को लेकर तनाओ ले रहे हैं उस गटना के होने के संभावना का आंकलन करें क्या आप अति शुक्तिपूर्ण सोच रहे हैं क्या ये समानी रूप से लोगों के साथ होता है क्या आपके साथ ऐस इसा वास्ताव में हो सकता है। इन सवालों पर विचार करके आप खुद को तनाव के चंगुल से मुक्त कर सकते हैं। याद रखें, ज्यादतर बार हमारा तनाव बेकार होता है। अगले एपिसोड में हम तनाव पूर्ण इस्तितियों से निपटने के तरीके के बारे में चर्चा करेंगे। जब कोई अन्होनी गटती है तो दुख और तनाव महसुस करना सभाविक है। लेगिन क्या इस दुख के भावर में डूब कर हापना जीवन बरबात कर सकते हैं। क्या अपने सिहत को बिगाड कर और जीवन जीन के इच्चा त्याग कर हम उस मुश्किल परिस्तिती से बाहर निकल सकते हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं। यह सोचना गलत है कि ऐसे परिस्तितियों से निकलना असंभव है। थोड़ी सी जानकारी और सही मारग दर्शन के साथ आप इन मुश्किलों का सामना कर सकते हैं। और आगे बढ़ सकते हैं। सोचे क्या एतने विशाल जिन्दगी में कभी कोई समस्या नहीं आएगी। क्या हम कभी दुखी नहीं होंगे। क्या हम कभी अप्रिय परिस्तितियों में नहीं फसेंगे कड़वा सच तो यह है कि जीवन में इसे शन बार बार आएंगे लेकिन हमें यह सीखना होगा कि इन मुश्किलों का सामना कैसे करे इनसे कैसे बाहर निकले यह सीख ही हमें जीवन में आगे बढ़ने और सफलता हासिल करने में मदद करेगी इमैजन कीजिए आप लिफ्टे में प्रवेश कलते हैं और वहां आपको एक ऐसा व्यक्ति मिलता है जिसके बाएंगे हाथ के कलाई के उपर का हिस्ता कटा हुआ है एक पल के लिए सोचिए उस व्यक्ति का जीवन कैसा होगा उसके मनोदोशा कैसी होगी क्या वह हमसे भी ज़्यादा दुखी रहेगा आपको शायद यह लगेगा कि एक हाथ ना होना एक बड़ी समस्या है और वहां निश्चित रुप से दुखी होगा लेकिन कहानी यही कतम नहीं होती यह विक्तिना किवल हस्मुक और खुश मिजास था बलकि वह अपना काम भी पुरी लगन और उसा से कर रहा था जब डेल कार्नेगी ने उससे पूछा कि क्या उसे कभी अपने हाथ की कभी महसुस नहीं होती तो उसने मुस्कुराते हुए कहा हाँ कभी कभी महसुस होती है खासकर जब मुझे सुई मे धागा डालने की आवशकता होती है उसने आगे कहा जो होना था वह हो चुका अब मैं या तो इस बात की चिंता करके अपने जिन्दगी बरबाद कर सकता हूँ या फिर इस इस्तिती को सुईकार करके आगे बढ़ सकता हूँ हाला कि मेरे हाथ वापिस नहीं आने वाले लेगन कम से कम मैं इस इस्तिती को सुईकार करके खुश जरूर रह सकता हूँ तो इस वक्ति से हमें क्या सीख मिलती है जब हमारे साथ कुछ बुरा या अनेपेक्षित होता है तो हम अकसर चिंता दुख और गुस्टे से गिर जाते हैं हम दूसरों को दोश देते हैं, भाग गी को कोशते हैं और यह सोचकर खुद को सताते हैं कि कास ऐसा ना होता लेगन क्या इन सबसे कुछ बदलता है? क्या हम दुखे रहना बंद कर देते हैं? नहीं, बलके हम और बे अधिक दुखे और निराश हो जाते हैं और दिरे-दिरे मांसिक और शारिरी रूप से बिमार हो जाते हैं इसके बजाए हमें उस इस्तिती को स्विकार करना चाहिए और खुद से कहना चाहिए कि जो हुआ वो हुआ अब उसे बदल नहीं सकते यह स्विकरिती हमें शांत और मजबूत बनाएगी कई बार हमें लगता है कि हम मुश्किल परिस्तितियों का सामना करने के लिए परियाब तो मजबूत नहीं है लेकिन यह सच नहीं है हमारे अंदर हर परिस्तिती का सामना करने की शमता होती है बस हमें उस शमता को पहचानने और उसका उपयोग करने की आवशकता है लिफ्टर में मेले उस वेक्ति ने डेल कारने के लिए एक नया दिश्टिकून सिखाया है उसने हमें भी यह सिखाया कि परिस्तितियों से हार ना मान कर उनका सामना करने का होसला रखना चाहिए यह होसला ही हमें जीवन में आगे बढ़ने और खुश रहने में मदद करेगा बूत तारकिंटन एक एसा नाम जो साहस और आत्मबल की प्रेड़ना बन गया साथ साल की उम्र में जब जीवन का सूर्ट ढ़नने लगता है तब ही उनके जीवन में एक अप्रत्याशित मोड आया उनकी आखों की रोशनी धीरी धीरी शीन हो रही थी जिसके परिणाम सोरूप वे अंदेपन की ओर बढ़ रहे थे यह खबर सुनते ही उनके मन में उतल पुतल मच गई वे हमेशा से यह कहते थे कि वे दुनिया में कुछ भी सुईकार कर सकते हैं लेकिन अंदेपन को सुईकार करना उनके लिए असंबव था लेकिन नियती को कुछ और ही मनजूल था उन्होंने अपनी आखों की रोशनी खो दी लेकिन उन्होंने अपनी आशा और दुर्ट संकल पर नहीं खोया उनके पास दुखी होने, तनाव लेने, रोने और भाग़ी को दोश देने के कई मोके थे लेकिन उन्होंने इन सब रास्तों को चुनने के बज़ाए स्विकरिती का मार्ग चुना उन्होंने कहा, अब जो हो चुका है, उसे बदला नहीं जा सकता, लेकिन मैं इसे स्विकर करता हूँ अपनी आँखों की रोशनी वापस पाने के लिए, उन्होंने साथ साल की उम्र में, बारा आँखों के आपरेशन करवाने का साज एक फैसला लिया यह एक कटेन और चुनोती पूर्ण यात्रा थी, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी, हर आपरेशन के बाद थोड़ी उम्मीद के साथ वे अगले आपरेशन की प्रतिक्षा करते थे, बले ही उन्हें सफलता नहीं मिली, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी, उन्होंने अपने चेरे पर मुश्कान बनाए रखी और कहा यह मेरे जीवन का एक नया अनुभव है जिसे मैं पूरी तरह से जी रहा हूँ बूर टार्गिंटन का जीवन उन सभी लोगों के लिए एक प्रेड़ना है जो जीवन की चुनोतिय का सामना कर रहा है उन्हाने सिखाया है कि स्युक्र इसे भरा हो या अंधेरे से बूर टार्गिंटन सचमुच एक प्रेड़ना है डॉक्टर पॉल ब्रांडी अपने अदित्य सिक्षन शेली के लिए जाने जाते हैं एक बार अपने कक्षा में एक अद्बुत रिटांस प्रस्तुत करते हैं वे एक गिलास दूद लेकर आते ह और उसे बच्चों के सामने सिंक में फेक देते हैं दूद धीरे धीरे सिंक से नीचे बह जाता है ये चीज बच्चों को बहुत ब्रहमित कर देती हैं डॉक्टर पॉल फिर उनसे पूछते हैं क्या हम इस गिरेवए दूद को वापिस गिलास में इकटा कर सकते हैं सभी दूद को गिरने से बचा सकते हैं अगर हम थोड़ा सावधान रहते इस बार सभी बच्चे सहमत होते हैं डॉक्टर पॉल मुस्कुराते हुए कहते हैं जीवन भी इसे गिरे हुए दूद के समान हैं हम कितनी भी सावधाने बढ़ते हैं कुछ न कुछ अब प्रत्याशित गटनाएं तो हो जाती हैं महतुपूर्ण यह हैं कि हम इन गटनाओं को कोई से स्विकार करते हैं वे आगे समझाते हैं हम अतीत को बदल नहीं सकते टाइम मशीन में वापस जाकर गलतियों को मिटा नहीं सकते जो बीद गया है वो बीद गया है हमें अपने उर्जा और समय उन चीजों पर बरबाद करने की बजाएं जो हमारे नियंतरने से बाहर हैं उन चीजों पर ध्यान के अंदरित करना चाहिए जो हम बदल सकते हैं डॉक्टर पॉल का यह तृस्टांत हमें जीवन में स्विक्रेति के महत्व को सिखाता है स्विक्रेति का मतलब यह नहीं है कि हम बुरी गटना को स्विकार करते हैं यह उनसे सहमत होते हैं इसका मतलब है कि हम यह स्विकार करते हैं कि यह गटना गटित हुई हैं और हम इनके साथ आगे बढ़ने के लिए तयार है जीवन में स्विक्रिति लाना आसान नहीं होता यह एक सीखने की प्रक्रिया है जिसमें समय और प्रयास लगता है लेकिन जब हम स्विक्रिति को अपनाते हैं तो हम अपने जीवन में शांती और खुशी पा सकते हैं कभी कभी जिन्दिगी में ऐसे मोड़ाते हैं जब तनाव का बोज इतना बढ़ जाता है कि लगता है मानो दम घुट रहा है, चिंता है मन को घेर लेती हैं और शांती छीन लेती हैं, ऐसे मुश्किल दोर में क्या करें, गबरा है नहीं, आपके लिए मैं लाया हूँ तनाव स समय सीमा दे दे, मान लिजे, आपको किसी महतुपन प्रोजेक्ट को पूरा करना है, और इस सवज़े से आप परिशान हैं, इस इस्तिती में खुछ से कहें, ठीक है, मैं अगले दो दिन इस प्रोजेक्ट पर पूरी तरह से ध्यान लगाऊंगा, इन दो दिनों में मैं अप पूरा ध्यान और उर्जा उसी काम पर लगा देंगे, इससे आपको तनाव कम करने और अधिक कुशलता से काम करने मदद मिलेगी, यह डेडलाइन का जादू सिर्फ काम पर ही नहीं, बलकि गुश्चा, शान्ती और नकरात्मक विचारों पर भी काम करता है, जब भी आपक कि कोई नकरात्मक भावना आपको घेर रही है, तो उसे एक समय सीमा दे दे, खुच से कहें, ठीक है, मैं अगले एक गंटे के लिए इस बारे में सोचूंगा, लेकर उसके बाद मैं इसे पूरी तरह से भूल जाओंगा, यह याद रखना महतुपून है कि जीवन में परिस्तितियां आती रहेंगी, हमें इससे डरना नहीं चाहिए, बलकि इनका सामना करना चाहिए, डेडलाइन का जादू आपको ऐसा करने में मदद कर सकता है, यह आपके तनाव को नेंटरेंट करने, नकरात्मक विचार को दूर करने, और जीवन पर अधिक सकारात्मक दि भी काम करेगा, जब आप इसका पूरिया इमानदारी से इस्तमाल करेंगे, डेडलाइन तरह करने के बाद उस पर टिके रहें, समय सिमा समाप्त होने के बाद उस नकरात्मक विचार या परिस्तिति को पूरी तरह से छोड़ दे, यह भी ध्यान रखें कि डेडलाइन का जा अगले एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि आप अपने जीवन में इन आउधारानाओं को केसे लागू कर सकते हैं, और तनाव पुन परिस्तितियों का सामना करने में इनका उप्योग केसे कर सकते हैं, इस एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले एक महतु पुन बात जरूरी है कई बार अंजाने में हम चिंता और तनाव शब्दों का इस्तमाल एक दूसरे के इस्तान पर कर देते हैं जबकि इन दोनों भावनाओं में बुनियादी अंतर होता है चिंता एक सकारात्मक भावना है जो किसी विशे ये विक्ति के प्रती हमारी परवा और जिम्म खारात्मक भावना है जो अत्यदिक चिंता और भैसे उत्पन्न होती है जो आपको बहतर त्यारी करने के लिए प्रेरित करेगी लेकिन यदि आप परिक्षा को लेकर इतना आधिक तना उंग्रस्त है कि आप पढ़ाई पर ध्यान के इंदिरित नहीं कर पा रहें तो यह न नकरात्मक परिणाम दे सकती है। मनोविग्यनिक डॉक्टर जे हेड फिल्ड ने इस प्रयोक के माध्यम से यह सिद्धि किया है कि हमारी सोच, हमारी शारेरिक शम्ताव को केसे प्रभावित कर सकती है। उन्होंने तीन अलग अलग लोगों को डाइनाम मेटर दिया जो बल्म आपने का उपकरण होता है। पहले चरण में उन्होंने लोगों को बताया कि वे स्वस्त और मजबूत है। इनके परिणाम सोरूब डाइनाम मेटर की रीडिंग में उनकी ओसत पकड़ 101 पाउंड थी। दूसरे चरण में उन्होंने लोगों को हिपनोटाईज करके ये विश्वास दिलाया कि वे कमजोर और असहाए हैं। इसके परिणाम सुरूप डायनोमेटर की रीडिंग में उनकी ओसत पकड़ सिर्फ 29 पौंड ही रह गई तकुग। तीसर चरण में उनने लोगों को प्रेरित किया क्यों अत्यनत शक्तिशाली हैं। इसके परिणाम सुरूप डायनानोमिटर की रीडिंग में उनकी ओसत पकड़ 124 पाउंड तक बढ़ गई थी जो की सामाने से भी अधिक थी यह प्रयोग दरिशाता है कि हमारी सोच चाहे सकारात्मक हो या नकारात्मक हमारी शारिरिक शम्ताओं को महित पुर्ण रूप से प्रभावित कर सकती है उच्चे शिक्षा और अवसात यह कहानी किसी ऐसे शातर की नहीं है जो पढ़ाई में अवल था बलकि यह उन शातरों की कहानी है जो हर चोटी मोटी बात पर पर परिशान हो जाते हैं और धीरे धीरे डिर्पेशन के दलदल में डूप जाते हैं कहानी के केंदर में एक छात्र है जो हर असफलता को वेक्तिगत रूप से ले लेता है और खुद को बेकार समझने लगता है उसे लगता है कि शायद उसे किसी ट्रिप की जरूरत है शायद जगा बदलने से उसकी इस्तिति में सुधार होगा फ्लोरिडा जाने के लिए आविदन करते समय उसे अपने पिता का एक पत्र मिलता है जिसे उसे फ्लोरिडा पोचने पर ही खोलना था पत्र में पिता ने कुछ कड़वी सचाईया लिखी है बेटा तुम घर से पंदरा सो मील दूर चले गए हो लेकिन मुझे पता है कि तुम वहाँ भी वेशाई मेहसुस कर रहे हो जिसे यहां करते हो क्योंकि इसका कारण तुम ही हो जब तुम्हें ये बास समझ आ जाएगी कि तुम्हें अपने आसपास की चीज़े नहीं बलके अपने अंदर की चीज़े परावईत कर रही हैं तो वापस लोट आना पत्र पढ़ की बात सुनता है जो उसके प्रेमी का और उसके पिता ने उसे कई बार बताई थी कि दुन्ह जीतने से ज्यादा अपने मन को जीतना जरूरी है यह सुनकर उसे एक उह dop पका रहे हैं और उसके दिमागँ हैं वोच चीज़े नहीं को एक अलग दिश्टीकों से देखने में असमर्थ हैं, हम भी मुश्किल परिस्तितियों में यही गल्दी करते हैं, हम खुद को बदलने के बजाए, दुनिया को बदलने के कोशिश करते हैं, और इसे वज़े से हम कभी अपनी परिशानों से लड़ नहीं पाते हैं, अगर हम सब इस बात को समझ जाएं, कि खुशी, गम, हर चीज, सफलता और असफलता, सब कुछ हमारे मन में है, तो हम कभी भी भारी परिस्तितियों से प्रभावित नहीं होंगे, कभी इन भी कहा है, मन के हारे हार है, और मन के जीते जीत, यानि आपके हर विचार और आपकी हर जीत, सब कुछ आपके मन पर निर्भर करती ह आप जैसा सोचेंगे आपके साथ भी वैसा ही होगा अगर आप चाहें तो अपने विचारों के माध्यम से अपने जिंदेगी को सुरगे की तरह खूबसरत बना सकते हैं और अगर आप चाहें तो अपने जिंदेगी नरक भी बना सकते हैं यह सब कुछ आपकी सोच पर निर्भर करता है। सिर्फ एक दिन के लिए इस वेचार को व्यावारिक रूप से लागू करके देखिए और फर्ग आपको खुद नजर आएगा। खुद से कहिए कि सिर्फ आज के लिए मैं खुश रहूँगा और किसी भी बात ये विक्ति को अपना मोड़ खराब करने नहीं दूँगा। सिर्फ आज के लिए मैं अपनी परिस्तितिओं को समायोजित करने के बज़ाए उन्हें सुपिकर करने की कोशिश करूँगा और खुद को दूसरों के साथ फिट करने की कोशिश करूँगा। सिर्फ आज के लिए मैं तनाव चिंता को दूर करने का अभ्यास करूंगा रिसर्चर्स बताते हैं कि नफरत, दुश्मनी और गुस्सा जिसे नकरात्मक भावनाए मन में तनाव और चिंता पैदा करती हैं इन भावनाँ से ग्रस्त व्यक्ति कभे भी शांत और सुखी नहीं रह सकता यदि आप अपने मन में इस तरह के नकरात्मक विचारों को दूर करना चाहते हैं तो लोगों को शमा करना, सीखना होगा हर समस्या और हर मुद्दा आपके ध्यान, समय और उर्जा के योग्य नहीं होता यदि आप इन नकरात्मक विचारों को अपने मन में रखते हैं तो आप केवल खुद को ही नुक्सान पहुचाते हैं यदि आपका किसे से जगड़ा हो जाता है यदि आपके किसे से दुश्मन ही है तो कोशिश करें कि आप जितनी जल्दी हो सके अपने दिमाग से इन नकरात्मक भावनों को निकाल दें जो लोग ज़्यादा सोचते हैं, चिंता करते हैं यद चोटी-चोटी बातों को दिल से लगा लेते हैं वे जल्दी बूड़े हो जाते हैं उनकी तवचा जल्दी लूज होने लगती है और उन्हें जूरिया आने लगती हैं वहीं दूसरी तरफ जो लोग किसी भी बात को दिल से नहीं लगाते हैं और हमेशा खुश रहते हैं उनकी त्वचा हमेशा चमकदार रहती है हमारे विचवरों का हमारे शरीर पर वास्ताव में बहुत आधिक प्रवाब बढ़ता है प्रसिद्धी दार्शनिक कन्फूशियस का कहना था कि एक क्रोधिद व्यक्ति हमेशा जहर से भरा होता है जितना ज्यादा वह गुस्सा करता है उतना ही ज्यादा जहर का असर उसके स्कीन और उसके सरीपल दिखाई दिता है कई बार आपको गुस्से की वज़े से आलोशना नहीं बलकि ग्रेना का भी सामना करना पड़ सकता है आपने देखा होगा कि लोग हमेशा आपके किये गए कामों पर कृत्यग नहीं होते माल लीजिए आप किसी व्यक्ति की हमेशा मदद करते हैं और उस पर एहसान करते हैं लेकिन वह बदले में आपको दिन्यवाद तक नहीं बोलता यह देखकर आपको गुसा और बुरा तो लगे गई लेकिन क्या इससे उस व्यक्ति को कोई फर्क पड़ेगा बिल्कुल नहीं बलकि इससे आपके दिमाग पर असर होगा और आप तनाव लेते रहेंगे इस प्रगार की चिंता से दूर रहने का सबसे आसान तरीका यह है कि किसे से ना तो अहसान की उम्मीद रखिए और ना ही अपिक्षा करें कि कोई आपके साहरा आना करेगा यदि आपने किसी के लिए कुछ अच्छा किया है तो उसे करिए और भूल जाएए यह मत सोचिए कि अवह विक्ति आपको धन्यवात करेगा और आपकी तारिफ करेगा क्योंकि यदि ऐसा नहीं हुआ तो आपको बूरा तो लगे गई और आप तनाव के चक्र में चले जाएंगे यह मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि यह दिया आप सचमुष में प्यार और ध्यान पाना चाहते हैं तो कभी भी इसकी मांग ना करे खुद लोगों से यह ना कहें कि मैंने तुम्हरे लिए यह किया है मैंने तुम्हरे लिए वो किया है जब आप अच्छा काम करते हैं तो उसे कहे कर बताने की आहुशकता नहीं होती अच्छे काम खुद ही बोलते हैं लोगों से कर्टक गिता की अपैक्शा करने से बहतर है कि आप दूसरों की मदद करने के बाद मिलने वाली खुशी का आनंद ले जब आप किसी की मदद करते हैं तो आपके अंदर से एक खुशी महसूस होती है फिल चाहे वा कितनी भी छोटी मदद क्यों नहीं हो ऐसा बिलकुल भी नहीं है कि सामने वाले को वा मदद दिखाई ही नहीं देगी उसे दिखाई देती है बस वा कहता नहीं है लेकिन अगर आप बार-बार इस बात का उल्ले करते रहेंगे कि या आपने किसके लिए क्या किया है तो आपके द्वार की गई मदद का महतवता कम हो जाती है लोगों को ये बात बिलकुल पसंद नहीं आती कि या आपने किये हुए अच्छे कामों को बारबाल दोराते रहे दूसरों से कर्टग्यता की अपैक्षा ना रखने के साथ अपने पास जो है उसके लिए आभारी होना भी उतना ही महत्वपूर्ण है हमारे आसपास इतना कुछ है जिसके लिए हम कर्टग्य हो सकते हैं फिर चायवा स्वस्त शरीर हो प्यार करने वाला परिवार हो या फिर एक अच्छा दोस्त हो हर रास्त सोने से पहले उन चीजों के बारे में सोचने के लिए कुछ समय निकाले जिनके लिए आप आभारी हैं यह सरल अभ्यास आपके जीवन में सकरात्मक बदलाव ला सकता है ग्रेटिड्यूट का भाव बनाए रखने का एक और शांदार तरीका है ग्रेटिड्यूट डाइरी रखना हर दिन उस दिन के लिए कम से कम तीन चीज़े लिखें जिनके लिए आप आभारी हैं यह चोटी चोटी चीज़े हो सकती हैं जैसे कि अगर आपको सौधिश्ट भोजन मिला है तो आप उसके लिए करतग्यता महसूस कर सकते हैं अगर आप संड्राइज या संसेट की देखते हैं और वहाँ पर आपको आनंद मिलता है तो आप उसके लिए ग्रेटफुल हो सकते हैं यह किसे प्रेजन की एसी मुस्कान जो आपका सारा टेंशन खतम करते हैं उसके लिए आप करतग्यता का अभ्यास करना ना केवल आपके मांसिक और भावनातमक साथ के लिए अच्छा है बलकि यह आपके आसपास के लोगों के साथ आपके संबंदों को भी मजबूत करता है जब आप शमा करने और कतग्यता व्यक्त करने में सक्षम होते हैं तो आप अधिक सकारातमक और दयालू व्यक्ति बन जाते हैं यह बतल हम कुछ सरल लेकिन प्रभावी तक्निकों पर भी चर्चा करेंगे जिनका उप्योग करके आप अपने जीवन में अधिक कतग्यता ला सकते हैं जीवन 90% बुरा या 10% अच्छा हमारे जीवन में 90% चीज़ें बुरी होती हैं केवल 10% चीज़ें ही सकारातमक होती हैं क्या य जिनता है ये दुखी है यदि सोचने के बाद भी आपका उत्तर हा में है तो हमें एक प्रयोग करने के आवशक्ता हैं मान ले कि आपके जीवन में 90% चीज़ें बुरी हैं इसका मतलब है कि मैं आपको एक अरब डॉलर दूँगा और बदले में मैं आपसो कुछी मांग सकत हैं आपका जवाब निश्चित रूप से नहीं होगा लेकिन क्यों इसका सीधा जवाब यह है कि मैंने आपसे जो चीज़ें मांगी है वे आपके लिए अमूल लिए हैं चाय कोई आपको कितना है पेसा दे दुनिया की सारी खुशिया दे या आपके लिए महल कड़ा कर दे फिर भी आप इन चीज़ों को किसी को नहीं देंगे अब खुश से पुचिए जो आपके पास इतनी अनमूल चीज़े हैं तो क्या आपको अभी भी अपने जीवन से चिगाया थे असल में जीवन अच्छा या बुरा नहीं होता यह आपके दृष्टी कौन और आप परिस् और उन चीज़ों के लिए आभारी होते हैं जो आपके पास हैं तो आप पाएंगे कि आपके जीवन में बहुत कुछ अच्छा है याद रखें जीवन एक उपहार है इसकी हर पल सरहाना करें और इसे पूरी तरह से जीने का प्रयास करें वेफ सिटी के चकाचोन बरी गलिय करने के लिए पैसे देता था हर पल उनके जिन्दगी में शिकायतों का धेर बढ़ता ही जा रहा था एक दिन वे केंसर सिटी जाते हुए रास्ते में अजीब गरीब नजारों से रूबरू हुए एक आदमी जिसके दोनों पेर नहीं थे लकड़ी के एक प्लेटफार्म पर बेट कर चल रहा था उसके हाथों में सामान का थेला था हेरल को देखते ही उस अजनेबी ने चेरे पर एक बड़ी सी मुष्कान लाकर कहा गूट मॉर्निंग सर हेरल इस तब तरह गए उस आदमी के मुष्कान देखकर उन्हें अपने आप पर गुस्सा आया वे सोचने नहीं है बेघरे फिर भे उसके चेरे पर इतनी खुशी क्यों है उसी पल हेरल को एहसास हुआ कि उनके जिन्दगी में बले लाकों मुश्किले हों लेकिन उनके पास अंगिनत आशिरवाद भी हैं अक्सर हम अपनी समस्याओं पर इतना ध्यान केंदरित करते हैं कि गिनाने लगेगा लेकिन शायद ही कोई यह कहें कि मेरे जिन्दगी में कोई परिशानी नहीं है हैरल ने फैसला किया कि वे उस समू में पहले विक्ति बनेंगे जो यह कहेगा कि उनके कोई परिशानी नहीं है बले ही यह पूरी तरह से सचना हो बले ही उनके जिन्दगी मे 10% परिशानिया हो फिर भी वे अपने आशिरवादों को गिनने से पहले अपने समस्याओं को नहीं गिनाएंगे और सच मुच उनके जिन्दगी बदल गई हैरल ने हर चीज में आशिरवाद ढूंडना सीख लिया चाहे वो उनका शरीर हो उनका चहरा हो उनके नौकरी हो या कुछ भी उन्होंने याद रखा कि वे उस दुनिया में अदिती हैं किसी और की तरह नहीं कई लोग अपने सेरीर अपने चेहरे अपने शेहले से नाखुश होते हैं वो दूसरों को खासकर मुशूर हस्तियों की नगल करने लगते हैं कुछ लोग तो इस चक्कर में सरजरी तक करवा लेते हैं लेकिन इससे क्या होगा आप अपना स्टाइल छोड़कर सौनाव कुपूर का स्टाइल अपनाते हैं तो आपकी कीमत कम होगी आपकी मौलिक्ता खत्म हो जाएगी जब हम प्रसिद्ध हस्तियों के बारे में सोचते हैं तो हमें उनमें क्या पसंद आता है उनके मौलिक्ता उनकी विस्ष्टा है न तो फिर आप वेसे क्यों नहीं बन सकते आप अपनी विस्ष्टा को क्यों खो रहे हैं आप जो हैं जैसे हैं अदिती हैं किसी और के नगल करने से अपनी कीमत कम मत कीजिए मानों को सभाव है चाहे आपकी इच्छाव को कितना ही नजर अंदाज किया जाए आपके गलतियों को लेकर आलोचना अत्मक टिपणियां सदेवे स्मरण में रहती है कई बार ये आलोचना केवल इसलिए भी होती है क्योंकि आलोचक आपको खुद से आगे बढ़ता हुआ नहीं देख पाते जब भी कोई आपके आलोचना करता है तो आपके मन में उसके प्रतिन नकारात्मक भावना उमड़ने लगती है आप सोचते हैं कि उन्होंने मेरे बारे में इतना गलत क्यूं कहा मज़े घुस्सा आ रहा है, रोना आ रहा है, तनाव हो रहा है लेकिन ये आलोचनाओं से निपटने का उची तरीका नहीं है हम आलोचना करने वालों को तो नहीं बदल सकते परंतो स्वयम को बदल कर उनके शब्दों का प्रभाव जरूर कम कर सकते हैं सबसे पहले ये सिवकार करना होगा कि आप सभी को खुश नहीं कर सकते यदि आप एक विक्ति को खुश करने का प्रयास करेंगे तो दूसरे को नाराज़की हो सकती है यदि आप सभी को खुश करने का प्रयास करेंगे तो और किसी को बुरा लग सकता है इसलिए खुश करने की विर्द कोशिश छोड़ दे बस इमानदारी से अपना कारी करें यदि किसी को आपका कारी पसंद नहीं आता तो यह उनके समस्या है जब तक आप जानते हैं कि आप जो कर रहे हैं वो सई है तब तक आपको किसी भी बात यै किसी भी आलोचना पर ध्यान देने के आवशक्ता नहीं है कभी-कभी आलोचना है क्रियेटिव होती है यानि लोग आपकी भलाई के लिए कुछ सुजाओ देते हैं ऐसे मामलों में आपको उनके बातों पर ध्यान देना चाहिए और सुयम को बहतर बनाने का प्रयास करना चाहिए अपनी गलतियों को सुधारने और खुद को बहतर बनाने का सबसे अच्छा तरीका है आतु मुल्यांकन अपनी कमियों और खामियों पर चिंतन करे अपनी कारे प्रणाली का एनलेसिस करे जहां सुधार की आवशकता हो वहां बदलाव लाने का प्रयास करे आलोचनाओ को नकरातमकता की रूप में ग्रहन करने की बजाए उन्हें सीखने और विकास के अवसर के रूप में देखे रचनातमक आलोचनाओ को स्विकार करे और उनसे प्रेड़ना ले आत्म मुल्यांकन के माध्यम से अपनी कमियों को दूर करे और निरंतर प्रगती करते रहे हर शनिवार को एक अजीब गरीब रस्मन इबाते थे वे पूरे हफ्तों की गती वीदियों का गहन एनलेजस करते थे और एक स्वेम मुल्यांकन पत्र तियार करते थे इस पत्रे में वे स्याई से अपने सफलताओं और असफलताओं को उकेरते थे उन गलतियों को उजागर कलते थे जिने सुधार की आविशक्ता थी ये आत्म परिक्षन अगले सप्ता के लिए एक मार्ग दर्शक बन जाता था प्रगती की सीडी पर चंडने का एक नया आउसर बन जाता था नियूयाक शहर की हलचल में एक महत्वकांशी सोप सेल्समें अपनी पीट के थेले में असफलता का बोज डो रहा था हफते भर की मेनत के बावजूद वह एक भी साबुन नहीं बेच पाया था निराशा के सागर में डूपते हुए उसने खुद पर सवाल उठाया क्या वह अपने काम में नाकाम रहा था क्या उसकी रणनीती में खामिया थी हार ना मानने की भावना से प्रेरित होकर वह उसी ग्रहाक के पास वापस लोटा जिसने उसका साबुन ठुकरा दिया था इस बार वह बिक्री करने नहीं बलकि सीखने आया था विनमरापता पुरुवक उसने पूछा सर मैं आज साबुन बेचने नहीं आया हूँ मैं बस यह जानने आया हूँ कि मैंने क्या गलतिय की जिसके कारण आपने मेरे साबुन को नहीं खरीदा ग्राग ने बेजी जग अपने राय रखी हर इस बिंदो को उजागर किया जहां सेल्समेन चूप गया था ध्यान से सुनते हुए सौप सेल्समेन ने अपनी कमियों को नोट किया उनसे सीखने और सुधारने का द्रड़ संकल पलिया समय के साथ आतुमुल्यांकन और रचनात्मक आलवचनाओं के इस मिश्रण ने उस सौप सेल्समेन को एक आसाधारन वेक्ते में ढाला धीरे धीरे वह सीडिया चड़ता गया अन्त तहां वह कोलगेट के कमपनी के शीर्स पर पहुँच गया यह कहानी हमें सिखाती है कि जीवन भर आलोचनाओं आती रहेंगी महतुबन यह है कि हम उनसे सीखे उनका उप्योग खुद को बहतर बनाने के लिए करे रचनातमग आत्मुल्यांकन और सकरातमग आलोचना का मिश्रण सफलता की कुँची है जब जीवन के रहे कंटेली हो जाती है जब मुश्किले खड़ी हो जाती है तो मनुष्य सहज जरूप से किसी सहारे की तलाश करता है अनेकों लोग इस सहारे को इश्वर की भक्ती में ढूणते हैं प्रातना के माध्यम से वे अपनी पीड़ा व्यक्त करते हैं साहयता की याचना करते हैं और एक अध्यश्य शक्ती से जूड़ने का प्रयास करते हैं यह सच है कि प्रातना में एक अध्बुद शक्ती होती है यह हमें कटिन परिस्तितियों में धहर्य और आशा प्रदान करती है यह हमें विश्वास दिलाती हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा बले ही हमेरी आखों के सामने कुछ और ही दिखाई दे रहा हूँ डेल कारने की प्रसिद्ध अमेरीकी लेखक और प्रेरक्रवक्ता बच्पन में अत्यन्त गरीबी का सामना कर रहे थे उनका परिवार मिसौरी के एक छोटे से गाउ में रहता था जहां उनके पिता खेती करते थे डेल के पास कभी भी परियाप्त पैसे नहीं होते थे और परिवार को अक्सर बोजन के लिए भी संगर्ष करना पड़ता था एक सर्दियों की रात डेल के पिता जीवन के बोश से दबे आत्महत्या करने का निर्ले लेते हैं वो डेल को सांथ लेकर नदी के किनारे पर जाते हैं और कुदने के लिए तयार होते हैं लेकिन तभी डेल की मा जो एक गहरी आस्थावान महीला थी उनके पास आती हैं वे अपने पती को शांद करती हैं उन्हें इश्वर पर बोरोसा रखने के लिए प्रेरित करती हैं और उन्हें याद दिलाती हैं कि जीवन में हमेशा उम्मीद रहती हैं डेल के पिता अपने पत्नी के विश्वास से प्रेरित होते हैं और आत्महत्या के विचायत त्याग देते हैं इस गटना ने डेल के जीवन पर गेरा प्रभाव डाला और उन्हें सिखाया कि प्रातना और आस्ता कितनी शक्तिशाली हो सकती हैं। बलकि यह एक शक्तिशाली उपकरण है जो हमें जीवन की चुनोतियों का सामना करने में मदद कर सकता है। यह हमें आशा, धहर्य और आंतरिक शक्ति प्रदान करता है। चाहे आप किसी भी धर्म का अनुसरन करते हों या ना हों, प्रातना के सकरात्मक प्रभाव को नकारा नहीं जा सकता। यह हमें तनाव कम करने, कतग्यता व्यक्त करने और दूसरों के साथ जुड़ने में मदद कर सकता है। अगली बार जब आप जीवने मुश्किलों का सामना कर रहे हूं तो प्रातना की शक्ति को याद रखें, इस वर से अपने पीड़ा व्यक्त करें, साहेता की याचना करें और विश्वास रखें कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। आरसी बाटनी की अद्बुदियात्रा, एरेप्स के बीच आत्मखोच और विश्वास की शक्ति, पेरिस की धर्ती से एरेप्स के रिगिस्थान तक, आरसी बाटनी जिनका जन्म पेरिस में हुआ था, एक आसाधारन व्यक्ति थे, जिन्होंने अपने जीवन में अनेग उत दोरान भी उन्होंने बहदूरी से अपनी भूमी का निभाई, युद्ध के बहानक अनुभवों और भर्ष्टेर राजनेताओं से निराश होकर बाटने ने सेना से आवकास लेने का फैसला किया, वे शान्ती और आत्म शोध की तलास में थे, आवकास के बाद बाटनी एर इसे प्रभावित किया, एरेप्स को देखकर बाटनी ने सीखा कि कैसे हर परिस्तिती में होसला बनाये रखा जाए, वे कठिन परिस्तितियों का सामना शांत और धहरेवान तरीके से करते थे, उनका मानना था कि जो कुछ भी हो रहा है वो इश्वर की इच्छा है, एरेप् बाटनी की कहानी हमें सिखाती है कि जीवन में आने वाले हर परिस्तिती हमें कुछ न कुछ सिखाती है, कटिन परिस्तितियों का सामना होसले और विश्वास के साथ करना चाहिए, एरेप्स की सेंस्कृती और आस्ता से प्रेरित होकर बाटनी ने एक नया जीवन जीना सीख और आत्म शान्ती प्राप्त की टेंशन को जीवन से दूर रखे नमस्ते दोस्तों ये हमारी बूक सीरीज का सबसे अंतिम और सबसे महतुपन अध्या है अब तक हमने तनाव दूर करने के विबिन तरीकों पर चर्चा की है लेकिन क्या होगा यदि हम तनाव को अपने जीवन में आने से ही रोक सके क्या ये संबहु है हाँ ये संबहु है हाला कि हम कभी भी तनाव को आमांतरित नहीं करते फिर भी ये अपना रास्ता ढूंड लेता है इस अध्याय में हम विब्विन परिस्तितियों के माध्यम से कुछ साउधानियों के बारे में जानेंगे जो तनाव को जीवन में आने की संभावना को कम कर सकती है थकान और तनाव क्या आपने कभी फेटिक के बारे में सुना है? फेटिक उस सिस्थिती को कहते हैं जब आप काम के कारण बहुत अधिक ठकान महसूस करते हैं यदि आप दिन बर आफिस में या घर में 16-17 गंटे रोबोट की तरह काम करते हैं तो निश्चित रूप से आप बहुत अधिक ठक जाएंगे डॉक्टरों का कहना है कि इस सिस्थिती में हमारे शरीर की बिमारी और भावना से लड़ने की शमता समाप्त हो जाती है जब आप बहुत अधिक ठक जाते हैं तो आपका शरीर अपना काम ठीक से नहीं कर पाता वो ना तो बीमारें से ठीक से लड़ पाता है और ना ही तनाव से और इसी वज़े से इस इस्तिती से आपके डिप्रेशन में जाने या तनाव गरस्त होने की सबसे ज़्यादा संभावना होती है इसलिए आराम करना आपके शरीर के सबसे बड़ी आवशक्ता है और अक्सर हम इसे सबसे कम महत्व देते हैं हमें लगता है कि एदियम साथ आठ गंटे की नीन पूरी कर लेते हैं तो पूरे दिन सोने की आवशक्ता नहीं होती लेकिन ऐसा नहीं है वेंजडे चर्चल अपने सिक्स्टीज और सेवेंटीज में भी दिन के सोला सत्रा गंटे काम करते थे आठ साल की उम्र में इतना काम करना कोई आम बात नहीं है लेकिन इस उर्जा का रहस से क्या था दरसल वे अपना आदा काम सुबह 11 बजे तक पूरा कर लेते थे 11 बजे तक वे अपने बिस्तर से नहीं उठते थे बलकि अपने बिस्तर पर ही आराम दैक इस्तिती में बैट कर वे अपने कुछ काम जैसे टेलीफोन कॉल, इमेल और फोन कंफरेंस ये सब पूरा कर लेते थे इसके बाद लंच करते ही वे एक गंटे की जब्की ले लेते थे फिर शाम को वे डिनर से पहले दो गंटे सो जाते थे जिसकी वज़े से वह आदी रात तक जाकते थे और अपना काम पूरा कर पाते थे वह भी अपनी बोड़ी को ठकाए बिना यदि आप एक या दो दिन वेस्टे चलचल की इस आदत का पालन करके देखेंगे तो आपको भी ये महसूस होगा कि ये आदत कितनी उपियोगी है आठ गंटे सोना, सारा दिन काम करना ये आदत आपको बहुत ज़्यादा थका देती है क्योंकि आपको दिन भर बिना किसी आराम के मशीन की तरह काम करना पड़ता है लेकिन इसी के बजाए यदि आप रात को सिर्फ छे गंटे सोते हैं और दिन में दो बार एक एक गंटे जबकी ले लेते हैं तो इससे आपके काम करने की शमता बढ़ेगी और आपको थकान भी महसूस नहीं होगी और जब धकान नहीं होगी तो आपको तनाव भी नहीं होगा यदि आप काम के कारण दिन बर जबकी नहीं ले सकते तो कोशिश करें कि शम को खाने से पहले कम से कम एक गंटे की जबकी ले ले जिसकी वज़े से आपके बोडी फिर से काम करने के लिए तयार हो जाएगी आदुनुक जीवन के भागदोड में हम अकसर अपने शरीर की अंदेकी करते हैं हम काम में डूबे रहते हैं, तनाव से जूचते हैं और अपनी मांस्पेशियों को अंदेका करते हैं परिणाम सोरूप हमारे मांस्पेशियों में लगाता और तनाव रहता है, जिससे दर्द, ठकान और चिंता हो सकती है क्या आपने कभी गोर किया है कि काम करते समय आपका सर भारी पन से जुख जाता है या आपकी आँखों की भौएं तनाव में सिमट जाती हैं ये सबी संके थें कि आपके मांस्पेशियों को आराम की आवशकता है आईए हम कुछ सरल व्यायामों के माध्यम से अपने शरीर को तरा मुक्त करना सीखे चेहरे की मांस्पेशियों को आराम दे दीरे दीरे अपनी आखे बंद करे और अपनी पलकों को डीला छोड़ दे अपनी होटों को एक मुस्कान में फैलाएं और कुछ सिगंड के लिए रुके अपनी नाख को हलके से सिकोड़े और फिर छोड़े अपने चेहरे की माज़ पेशियों को डीला छोड़ दे और महसुस करें कि तनाव कैसे दूर हो रहा है आइब्रो और गरदन को आराम दे अपनी आइब्रो को उपर उठाए और कुछ सेकेंड के लिए रुके अपनी आइब्रो को नीचे गिराए और फिर छोड़े अपने सीर को धिरे धिरे एक तरफ गुमाए और फिर दूसरी तरफ, अपनी कंदों को उपर उठाएं और फिर छोड़े, अपनी गर्दन को आगे की ओर जुकाएं और फिर पीछे की ओर, कंदों को आराम दे, अपने कंदों को आगे और पीछे घुमाएं, अपनी बाहों को उपर उठाएं और फिर धीरे धीरे नीचे ल तनाव महसूस कर रहे हूं। आप इन व्यायामा को अपने डेस्क पर अपनी कार में या कहीं भी कर सकते हैं। थोड़े से अभ्याज के साथ आप पाएंगे कि ये आपके तनाव के इस तर को कम करने और आपके शरीर को आराम देने में बहुत प्रभावी है। ये भी याद रखें कि इस तर जीवन शेली के लिए नियमित व्यायाम और संतुलित आहर भी महत पूर्ण है। जब आप अपने शरीर का ख्याल रखते हैं तो आप अधिक और जावान, खुशाल और तनाव मुक्त महसूस करेंगे। जरूर कर दीजेगा। धन्यवाद।